Hello guys, welcome to Sarkar traders. Sarkar traders के अंदर आप लोगों को बहुत बहुत स्वागत है tomorrow nifty prediction को लेके। तो गाइस बहुत अच्छा दिन देखने के लिए मिला है, बहुत अच्छा यहाँ पे प्रॉफिट आप लोग कमाए होंगे, डेफिनेटली कमाए होंगे अगर आप हमारे चैनल को कंटिन्यू फॉलो करते होंगे, हमारे लेवल को देखते होंगे। ओके, क्या बात कल के दिन पे कहा था और आज क्या होता हुआ दिखाई दिया मार्केट, बहुत बारीकी से मैं समझाऊंगा इन 10 मिनट के अंदर, तो ध्यान से पूरा वीडियो को जरूर देखिएगा। देखने के बाद अगर आपको अच्छा लगता है तो बिना लाइक किए हुए भागिएगा मत। ओके, देखो कोई जब यूट्यूबर कोई यूट्यूब वीडियो बनाते हैं, कोई जब ट्रेडर्स कोई वीडियो बनाते हैं, तो हमारा एक ही वो रहता है गिफ्ट। वो गिफ्ट क्या है, अगर आपको अच्छा लगा है तो आप लाइक बटन छोड़ के जाइए, यही गिफ्ट है। ओके, चलिए गाइस तो देखते हैं आज कितने लोग लाइक करते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल निफ्टी का जो सेंटिमेंट, देखो हम बहुत सारे लोग ट्रेडिंग तो करते हैं लेकिन हम बीते हुए दिन को भूल जाते हैं। क्या करते हैं हम, बीते हुए दिन को भूल जाते हैं। क्या बीते हुए दिन? देखो यहाँ पे हम ये पता है कि कभी निफ्टी कंटिन्यू नहीं भागता है, फिर भी जब निफ्टी भागते रहते हैं हम क्या करते हैं, कॉल पे कॉल खरीदते जाते हैं। आपने हमारा TELEGRAM CHANNEL क्लियरली फॉलो करते होंगे, हर रोज मैंने यहाँ पे आप लोगों को लेवल देता हूँ, कल के लिए अभी से ही लेवल डाल चुका हूँ जो कौन कौन सी लेवल इंपॉर्टेंट है। तो वहाँ पे कल हमने क्या लेवल आपको डाला था एक बार देख लेते हैं, फिर आज देखते हैं जो मार्केट किस जगह से बाउंस बैक हुआ है। ओके, तो देखिए गाइस यहाँ पे हमने बताया था सेकंड रेजिस्टेंस जो है 15,973, आज 16,000 से भी ऊपर चला गया था। banknifty का रेजिस्टेंस क्या बताया था, चौंतीस हज़ार दो सौ चौहत्तर, चौंतीस हज़ार दो सौ चौहत्तर, टू हंड्रेड सेवेंटी फोर। और यहाँ पे क्या बात बताया गया था banknifty के लिए कि banknifty जो गैप डाउन हुआ था, ओके, उस गैप डाउन को काफी दिन से, ये जो लेवल है, मैं कई दिनों से इस लेवल की बात कर रहा था, ये जो गैप डाउन है इस गैप डाउन को फुलफिल करने के लिए एक बार banknifty आएगा। और जब banknifty यहाँ पे है तब भी आप लोगों को बताया था 2000 पॉइंट का रैली मुझे दिखाई देने के लिए मिल रहा है banknifty में, और निफ्टी में 800 से 1000 पॉइंट का रैली वो आज कंप्लीट होता हुआ दिखाई दिया मुझे, वो आज कंप्लीट होता हुआ दिखाई दिया मुझे। अगर आपने नहीं देखे तो मैं क्लियर समराइज वीडियो से एक बनाने की कोशिश करूंगा जो मैं कब ये वीडियो डाला था और आज कितने दिन के बाद ये टारगेट अचीव हुआ आज। ओके, तो गाइज मार्केट यही हुआ है कि banknifty जो गैप डाउन था उसे फुलफिल किया, फुलफिल करते हुए वहीं पिन पॉइंट से मार्केट डाउन हुआ। ओके, अब जब हम इंटरडे ट्रेडिंग करेंगे, जब हम इंटरडे ट्रेडिंग करते हैं उस टाइम पे देखिए यहाँ पे मैंने एक रामबान कॉल दिया था। देखो गाइस बहुत गाइजों का मन में ये रहता है ये रामबान कॉल क्या होता है। देखो रामबान कॉल कुछ भी नहीं है, एक सिंपल सी स्ट्रेटेजीज है जो sarkar traders एप्लीकेशन के अंदर दिया गया है। वहाँ पे आपको क्लियर दिखाई देगा कब हमें कॉल लेना है, कब हमें पुट लेना है। तो जब जब मैं रामबान कॉल देता हूँ आप देखे होंगे कि मैं अगर 20 या 30 पॉइंट का टारगेट देता हूँ वो 200 से 300 पॉइंट का टारगेट दिखाई देता है आपको, है ना। तो यहाँ पे जो मैं banknifty का लेवल दिया था कल के दिन पे चौंतीस हज़ार दो सौ चौहत्तर यानी कि thirty four thousand two hundred seventy four, आज banknifty का जो लेवल जाता हुआ दिखाई दिया है thirty four thousand three hundred fifty.
350 ये हाई जाता हुआ दिखाई दिया। ओके, तो गाइज यहाँ पे हम क्लियर क्या सीनरीज है, यहाँ पे क्या सीनरीज है, मैं क्या कहता हूँ, जो हमारा ऑनलाइन क्लास है वहाँ पे मूविंग एवरेज कंसेप्ट रहता है, मूविंग एवरेज कंसेप्ट, और मैं वही कंसेप्ट मैं आपको यहाँ पे दिखाने वाला हूँ जो क्या चीज़ का रेजिस्टेंस फेस किया। चलो दिखाता हूँ। वन आवर्स का चार्ट में जाइए और यहाँ पे यूज कीजिए moving average, moving average 50 DMA। Okay, 50 DMA banknifty के चार्ट के ऊपर ऑन डे का चार्ट। ओके, यहाँ पे देखिए कहाँ से, किस जगह से पिन पॉइंट से मार्केट डाउन हुआ। मेरे कॉलिग एक फॉलोअर्स मुझे दिन में पूछे थे कि आज का रेजिस्टेंस कहाँ पे है। ओके, मैंने उनको क्या लेवल दिया था, ये देखिए गवर्नमेंट एम्प्लॉई है, इनको मैं यहाँ पे दोपहर को ही बता दिया था कि आज banknifty का रेजिस्टेंस है 34,350 से लेके 34,380। कितने बजे बताया था, ये देखिए व्हाट्सएप मैसेज में 11:56 पे। ओके, किस वजह से बताया था, बताया था ये हमारा जो 50 डेज मूविंग एवरेज दिखाई दे रहा है इस वजह से। आ रहा है समझ में टेक्निकल पावर क्या होता है। ओके, चलो अब बात करते हैं कल के दिन हमें कैसे ट्रेड करना है। First of all market huge downfall हुआ है, तो जब ऐसे ह्यूज डाउनफॉल होता है तो एक रिट्रेस करने के लिए थोड़ा सा मार्केट ऊपर आता है, रिट्रेस करने के लिए थोड़ी सी मार्केट ऊपर आता है। ओके, इस पॉइंट को हमें ध्यान देना है कि 34,000 जो लेवल है ये एक रिट्रेसमेंट पॉइंट बन सकता है कल के लिए। अगर ग्लोबल मार्केट के कारण मार्केट थोड़ा सा पॉजिटिवनेस ओपन होता है तो यहाँ पे हमारे को रिट्रेसमेंट पॉइंट बनता है। मैंने आज ही आप लोगों को TELEGRAM CHANNEL पे प्रोवाइड कर दिया हूँ जो कल के लिए क्या क्या लेवल इंपॉर्टेंट है। ओके, तो क्या लेवल दिया हूँ, कल का पी लेवल क्या है banknifty का 33,977, यानी कि 34,000 मान सकते हैं हम। तो जब तक ना 34,000 से ऊपर जाता है आपको कॉल साइड में नहीं जाना है मेरा भाई, क्लियर कट है। ओके, डाउन साइड लेवल 33,600, 33,600, यानी कि मार्केट अगर 600 के करीब ओपन होता है, गैप डाउन ओपन होगा तो 600 पे सपोर्ट फेस करेगा। ठीक है, 33,600, बहुत क्लियर बता रहा हूं। अब यहां पे अगर डाउन ओपन होता है, यहां पे सपोर्ट लेता है तो यहां से रिवर्स हो सकता है। ग्लोबल मार्केट के कारण मार्केट को अगर पॉजिटिव ओपन कराया तो 34,000 रेजिस्टेंस बनेगा, यहां से मार्केट डाउन हो सकता है। क्लियर? अगर इससे ऊपर जाता है, सस्टेनेबल होता है, तब भी हमने यहाँ पे कॉलिंग, कॉल पोजीशन ले सकते हैं, तब भी हम यहाँ पे कॉल पोजीशन ले सकते हैं। अदरवाइज इस लाइन से नीचे हमें मौका मिल जाता है, यहाँ पे हमें पीई पोजीशन लेना है। कौन सी पीई लेना है, कौन सी सी लेना है, ये भी मैं डिस्कस करूंगा, ये भी मैं आपसे बात करूंगा। ओके, 33,600 को भी ब्रेक कर देता है तब मैं चला जाऊंगा 33,400 के लिए डाउन साइड में।
लेवल को नोट कर लीजिए, इस लेवल को साथ साथ अगर ट्रेडिंग करेंगे तो भी आपको अच्छा प्रॉफिट मिलेगा। तो गाइस जो banknifty का मैं लेवल दे रहा हूँ, लेवल को क्लियर समझ लीजिए किस किस बेस पे दे रहा हूँ। ये था एक डेटा कैलकुलेशन, ओके। इस डेटा कैलकुलेशन का मापिक कहाँ पे रेजिस्टेंस, कहाँ पे सपोर्ट और मार्केट किस तरीके से बिहेव कर सकता है, मैं बहुत क्लियर आपको समझा दिया हूँ, ठीक है। तो ध्यान दीजिएगा कि थर्टी जो लेवल अभी क्लोजिंग हुआ है, इसके बाद जो लेवल आता है thirty three thousand seven hundred जो मैं अभी डिस्कस किया हूँ, उसे नीचे मार्केट रहेगा तो मेरा डाउन साइड का जो लेवल वो थर्टी थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड तक भी मार्केट पहुंच सकता है कल के दिन पे। That's all. चले banknifty के ऊपर, निफ्टी के ऊपर रिट्रेसमेंट पॉइंट कहाँ बन सकता है, चलो उससे पहले देख लेते हैं। तो रिट्रेसमेंट पॉइंट बन सकता है fifteen thousand eight hundred seventy one, clear, fifteen thousand eight hundred seventy one, यानी कि अभी एट हंड्रेड पे क्लोजिंग हुआ है, यहां से लगभग ये जो पॉइंट है, ओके, इस पॉइंट तक रिट्रेसमेंट पॉइंट बन सकता है। अगर ग्लोबल मार्केट थोड़ी सी पॉजिटिवनेस करता है तो इस जगह को ध्यान दीजिए, ओके। यहाँ तक अगर पॉजिटिव आता है और यहाँ से बेयरिशनेस बनता है तो यही जगह पे आपका पुट का ध्यान देना है। इस जगह पे आपको पुट का ध्यान देना है। कौन सी पुट पे ध्यान देना है? Fifteen thousand eight hundred P, clear. देखो फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड पी थोड़ा सा हाई पे आ गया है, अब उसको रिट्रेस होने दो। मैं फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड का पी का भी चार्ट दिखाऊंगा, उसको थोड़ा सा रिट्रेस होने दो। मेरे ख्याल से एक सौ बीस के आसपास पहुंच गया होगा। अब ये जब अस्सी के आसपास आएगा, वहां पे सपोर्ट लेके बाउंस बैक होगा, तो ये आपको अच्छा बाइंग अपॉर्चुनिटी का पॉइंट रहेगा। क्लियर। मैं पूरा सिनारीज किस बेस पे बात कर रहा हूं, अगर ग्लोबल मार्केट मुझे पॉजिटिव लेके खड़ा करता है तब मैं ये, ये सिनारीज देखूंगा, बट ग्लोबल मार्केट अगर नेगेटिव लेके ओपन करता है तो सपोर्ट कहां बन रहा है, तो निफ्टी के लिए सपोर्ट बन रहा है fifteen thousand seven hundred eighteen, firstly support बन रहा है मेरा, ओके। अगर इससे भी नीचे चलना शुरू हो जाता है तब मैं चला जाऊंगा यहां से और हंड्रेड पॉइंट डाउन fifteen thousand six hundred thirty one, right. ये फुल्ली जो है ये डेटा कैलकुलेशन है और इस डेटा कैलकुलेशन को भी आप लोगों को ऑनलाइन क्लास के अंदर समझाया जाता है, दिया जाता है, ओके। टेन डेज का ऑनलाइन क्लास है, सेवन थाउजेंड टोटल फीस आप सबको पता है। सीखो, खुद से सीख के फिर ट्रेड करो, ओके। अदरवाइज हमारा जो प्रीमियम ग्रुप है आप देखे होंगे, आज प्रीमियम ग्रुप में बहुत बहुत अच्छा ही कॉल प्रोवाइड किया गया है और हर एक टाइम मैं आप लोगों को हमारा टेलीग्राम ग्रुप में भी बताते गया हूं जी ये कॉल हमने प्रीमियम ग्रुप में दिया। ओके गाइज, अब मैं दिखाता हूं आपको जो फिफ्टीन थाउजेंड एट हंड्रेड का जो पोजीशन है, पुट पोजीशन है, इसको हम किस लेवल पे बाइंग करेंगे। देखो लास्ट सिनारीज पे ह्यूज इसने मोमेंटम दिया है, ह्यूज मोमेंटम दिया है। अब थोड़ा सा इससे रिट्रेस अगर होता है सेवेंटी फाइव या सेवेंटी लेवल पे आके, सेवेंटी फाइव या सेवेंटी लेवल पे आके बाउंस बैक होता है तो ये लेवल हमारे लिए बहुत अच्छा लेवल बनेगा।
क्लियर हो गया? ओके, कल के लिए इसका रेजिस्टेंस कहाँ पे बन सकता है? तो इसका फर्स्ट ऑफ रेजिस्टेंस बन सकता है 145 से 150 लेवल तक, ठीक है। 150 लेवल के आसपास इसका रेजिस्टेंस बन सकता है 15,800 का पीई का। और क्या क्या चीज चाहिए? ऑप्शन चेन चाहिए। चलो ऑप्शन चेन के लिए क्या कहता हूं, एक नजर काफी है, मैं सिर्फ एक ही नजर देखूंगा आपको, ठीक है, कि ऑप्शन चेन का डेटा हमें एक व्यू दे दे के जाएगा कि मार्केट पॉजिटिव साइड का व्यू दे रहा है या नेगेटिव साइड का व्यू दे रहा है। बहुत क्लियर है। यहाँ पे आपको बता रहा है 15,800 एक बेंचमार्क पॉइंट है कल के लिए। 15,800 से ऊपर अगर सस्टेनेबल होगा तो फिर अभी भी अभी भी 15,900 के लिए थोड़ा सा जगह छोड़ा हुआ है। ओके, बट कॉल साइड से हमें सेलिंग प्रेशर कंटिन्यू भरता हुआ दिखाई दे रहा है। ये आपको सेलिंग प्रेशर का डेटा है, ठीक है ना। 15,800 से नीचे अगर आएगा तो कोई सपोर्ट का नाम निशाना बीच में नहीं दिखाई दे रहा है, यानी कि मार्केट बहुत अच्छा डाउन साइड जा सकता है जब 15,800 से नीचे बिलोंग करेगा, चलना शुरू होगा। और कुछ चाहिए? ऑप्शन चेन डेटा, कौन सी कॉल पुट में काम करना है उसका डेटा, कब मार्केट पॉजिटिव होगा तो क्या करना है, नेगेटिव होगा तो क्या करना है, इसका डेटा। और क्या चाहिए दोस्त? अभी भी लाइक बटन नहीं दबाए हैं तो फिर आप समझ रहे होंगे आप कौन सी कैटेगरी के स्टूडेंट में पढ़ते हैं। तो गाइस शर्माइए मत, लाइक बटन बनता ही बनता है। Thank you guys, जय हिंद, जय भारत।